गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज का जो टॉपिक है वो है हम लोग का Quadratic इक्वेशन। तो Quadratic इक्वेशन का लास्ट पार्ट है एप्लीकेशन ऑफ Quadratic इक्वेशन, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, हम लोग को मतलब क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, स्टेटमेंट दिया हुआ रहेगा, जिसको मतलब पढ़ के हम लोग को Quadratic इक्वेशन फॉर्म करना है, उसको फिर सॉल्व करके हम लोग को सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। ये मतलब एक्चुअली जो एप्लीकेशन ऑफ Quadratic इक्वेशन है, देखो ये मतलब बेसिकली हम लोग का रियल लाइफ सिचुएशन पे हम लोग Quadratic इक्वेशन का यूज़ कैसे करेंगे, पर डिफरेंट जो सर्कमस्टेंसेस आएंगे जहाँ पे हम लोग Quadratic इक्वेशन का यूज़ कर सकता है, तो वो हम लोग देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे पहला हम लोग क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Find the whole number which when decreased by twenty becomes equal to sixty nine times the reciprocal of the number. तो देखो अभी होल नंबर पहले आपको जानना है, होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट होता है, zero one two three four dot dot dot, right. So whole number हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, नेगेटिव नंबर इस पर नहीं आएगा, ठीक है। तो which one decrease, तो find the whole number which one decrease by twenty becomes equal to sixty nine times the reciprocal of the number. Reciprocal मतलब उस नंबर का उल्टा, ठीक है। अगर मैं ए पकड़ूँ तो वन बाई ए, अगर फाइव पकड़ूँ तो उसका रेसिप्रोकल क्या होगा, वन बाई फाइव हो जाएगा। अगर मैं वन बाई सेवन बोलता हूँ तो उसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी देखो जो नंबर हम लोग को निकालने बोला गया है, तो मैंने क्या पकड़ लिया, let the whole number be x, तो मैंने उस नंबर को एक्स पकड़ लिया, ठीक है। तो एक्स पकड़ने के बाद according to question find the whole number which one decreased by twenty. अगर मैं ट्वेंटी से घटा दूँ तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर एक्स से मैं ट्वेंटी घटा दूँ तो बोला गया यहाँ पे डिक्रीज बाय ट्वेंटी, तो इसलिए एक्स माइनस ट्वेंटी कर दिया हूँ, बिकम्स इक्वल टू, तो इसलिए इक्वल टू साइन देते हैं, becomes equal to sixty nine times, sixty nine times का मतलब क्या है, sixty nine multiplied with times मतलब multiply the reciprocal of the number. Reciprocal मतलब उसका उल्टा, तो मैंने नंबर पकड़ा था एक्स, तो sixty nine times the reciprocal, तो एक्स का रेसिप्रोकल क्या होगा, वन बाई एक्स, राइट। तो अभी जो अगर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी के साथ, तो एक्स यहाँ पे जो था वो मल्टीप्लाई होगा आपका एक्स माइनस ट्वेंटी के साथ, इक्वल्स टू क्या बचा, सिक्सटी नाइन बचा, राइट। तो फिर x into x will be x square, x into minus twenty जो minus twenty x and sixty nine को इस तरफ लेके आया तो minus sixty nine equals to zero. इसके बाद आपको क्या मिल गया, Quadratic इक्वेशन मिल गया। आपको मालूम है जो मिडिल, मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन कैसे करना है, राइट। तो मैंने मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन कर दिया, करने के बाद x minus twenty three x plus three equals to zero, either x equals to twenty three हो रहा है और x equals to minus three हो रहा है। देखो अभी हम लोग का जो रिक्वायर्ड एक्स था वो क्या था, होल नंबर था। क्या होल नंबर नेगेटिव हो सकता है? नहीं। So therefore which is not possible. तो हम लोग का रिक्वायर्ड होल नंबर क्या हो जाएगा, twenty three. Alright, okay. Next question देखो, the sum of squares, the sum of squares of three consecutive natural numbers is seven seventy. Find the numbers. Consecutive का मतलब क्या हो गया आपका, एक के बाद एक, ठीक है। मतलब जो नंबर्स लग, लगा हुआ रहेगा, जैसे फाइव सिक्स कॉन्जिक्यूटिव है, मतलब फाइव के बाद नेक्स्ट सिक्स आता है, और एट के बाद क्या होता है, नाइन, राइट, एट नाइन, एक के बाद देखना, तो उसको हम लोग कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स बोलते हैं। अगर तीन कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का बोलो तो जैसे one two three, five six seven, hundred, hundred one, hundred two, right. तो मैंने क्या किया, देखो कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगा हुआ रहेगा, इससे डिफरेंस वन रहेगा उन लोगों के बीच में, ठीक है। तो मैंने क्या किया, आप क्या कर सकते हो, जैसे तीन कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स बोला गया तो आप एक को पहले अगर एक्स पकड़ते हो तो दूसरा क्या होगा, एक्स प्लस वन, राइट। उसके नेक्स्ट वाला क्या होगा, एक्स प्लस वन के बाद इसके साथ और एक वन प्लस हो जाएगा तो एक्स प्लस टू, तो एक्स एक्स के साथ और एक वन प्लस करने से एक्स प्लस वन, उसके साथ और एक वन प्लस करने से एक्स प्लस टू हो गया, राइट। ये हो सकता, आप ले सकते हो। मैंने ऐसा नहीं लेके मैंने क्या किया, एक को एक्स माइनस वन पकड़ा है, एक को एक्स पकड़ा है, बिकॉज एक्स माइनस वन के साथ अगर आप प्लस वन करते हो तो क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है, एक्स के साथ प्लस वन करने से क्या आ रहा है, एक्स प्लस वन आ रहा है, तो ये कॉन्जिक्यूटिव हो गया। तो मैं ऐसा नहीं पकड़ के ऐसा पकड़ रहा, क्यों पकड़ रहा हूँ, ताकि कैलकुलेशन ईजी हो जाए, छोटा हो जाए, ठीक है। आप इससे भी कर सकते हो, बात एक ही होगा, सिर्फ एक स्टेप या दो स्टेप ज़्यादा हो सकता है, तो इसलिए मैंने सिंपल करने के लिए ऐसा ले लिया है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला गया है, according to question the sum of squares, उन लोग का squares of three consecutive natural numbers is seven seventy. तो पहला वाला एक्स माइनस वन है तो एक्स माइनस वन स्क्वायर, दूसरा वाला एक्स है तो एक्स स्क्वायर, तीसरा वाला एक्स प्लस वन है तो x plus one square is will be equal to seven seventy. तो फिर a minus b whole square के हिसाब से मैंने तोड़ दिया x square plus one minus two x, यहाँ पे एक्स स्क्वायर था तो एक्स स्क्वायर आ गया। फिर x plus one whole square को मैंने तोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन और फिर क्या ट्वाइस एक्स हो जाएगा इक्वल टू सेवन सेवेंटी। देखो यहाँ पे एक्स वाला terms two minus two x plus two x twice x cancel हो गया डायरेक्टली, तो क्या बच रहा है थ्री एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे आपको वन और एक वन टू और एक one plus one is two plus two equal seven seventy. तो अगर टू को सिर्फ लिखो तो माइनस टू, तो इससे टू जाने से सेवन सिक्सटी हो जा रहा है, तो एक्स स्क्वायर क्या आ जाएगा seven sixty by three equal two fifty six, two fifty six मतलब क्या सिक्सटीन स्क्वायर, तो एक्स क्या आ जाएगा प्लस माइनस सिक्सटीन। अभी फिर से देखो नेचुरल नंबर्स बोला गया, नेचुरल नंबर्स कहाँ से स्टार्ट होता है आपका, नेचुरल नंबर्स कहाँ से स्टार्ट होता है, वन से स्टार्ट होता है, तो नेगेटिव हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, तो इसलिए हम नेगेटिव वैल्यू को नहीं लेंगे। देखो नंबर्स आर, तो एक्स क्या हो गया सिक्सटीन, तो एक्स माइनस वन, तो सिक्सटीन माइनस वन कितना हो जाएगा फिफ्टीन, एंड नेक्स्ट क्या हो जाएगा x plus one mean sixteen plus one will be seventeen, right. Numbers are fifteen sixteen seventeen.